नमस्कार, आप देख रहे हैं sarvoday TV का खास कार्यक्रम डॉक्टर एडवाइस। जी हाँ, जहां आपको तमाम बीमारियों के उपचार, लक्षण और कारण के बारे में विशेषज्ञों के द्वारा सभी बीमारियों की जानकारी दी जाती है। ऐसे ही आज मैं मौजूद हूँ ध्रुव अस्पताल में और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर संजय सिंगला जी। आज इनसे जानेंगे कि जो ब- छोटे बच्चे होते हैं उनकी देखभाल किस तरीके से करनी चाहिए, जो बॉर्न बेबी होते हैं उनका जो अ, सुरक्षित तरीके से उन्हें कैसे रखा जाए, आज इनसे तमाम जानकारी हम प्राप्त करते हैं। अ, सर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे ख़ास कार्यक्रम में। सर अ, जो छोटे बच्चे होते हैं, ठंड का मौसम है और अच्छी खासी ठंड पड़ रही है, तो छोटे बच्चों का ठंड में किस तरीके से जो है उनकी देखभाल की जाए, किस तरीके से उन्हें रखा जाए?
ठंड का अभी कुछ दिनों से काफ़ी बढ़ गई है, तो इनमें हमें बच्चों को ठंड से बचा कर ही रखना है। छोटे बच्चों को कोशिश करना है कि सिर पर कैप हमेशा लगी रहे, बच्चों के हाथों में सॉक्स, मिटन से बच्चे कवर रहें, बाहर ना घूमें, ठंडी हवा के सामने नहाएं, क्योंकि इस टाइम शीतलहर भी चल रही है, तो उससे बच्चों को बचना चाहिए, घर वालों को ही बचा के रखना है, है ना। घर में आप दूसरा, इन बच्चों को डेली नहलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर छोटे बच्चे हैं तो हम दो दिन छोड़कर एक दिन इनको बच्चों को नहला सकते हैं। बाकी गर्म पानी से स्पंजिंग हम डेली कर सकते हैं।
सर जो गर्म पानी होता है वो मतलब कितना गर्म होना चाहिए एक बॉर्न बेबी के लिए, एक छोटे बच्चे के लिए, और उसकी त्वचा जो होती है वो बहुत ही सॉफ्ट होती है, कितना अ, गर्म पानी जो है वो होना चाहिए?
जब हम नवजात शिशु की बात करते हैं तो गर्म पानी का टेम्परेचर उतना होना चाहिए जो हम अपने हाथ में हमको गर्म फील ना हो, जो हमारा हाथ आराम से टॉलरेट कर सके, उतने गर्म पानी में हम छोटे बच्चे को नहला सकते हैं।
जी। जैसे कह सकते हैं गुनगुना, हल्का गुनगुना।
गुनगुना पानी, हल्के गुनगुने पानी से हमें बच्चे को नहलाना है।
सर अ, कुछ बॉर्न बेबी ऐसे होते हैं जो समय से पूर्व जो है वो पैदा हो जाते हैं, क्या उनकी देखभाल अ, घर पे ही की जा सकती है या फिर हॉस्पिटल जो है अ, उनके लिए काफ़ी बेहतर होता है?
नहीं, उनकी देखभाल घर पर भी की जा सकती है अगर कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो।
जी।
अगर कोई निमोनिया है, कोई इन्फेक्शन है, अगर बच्चा दूध नहीं पी रहा है, कोई परेशानी है, तब उनको अस्पताल की जरूरत, अस्पताल में भर्ती जरूरत पड़ती है। वरना ऐसे बच्चों को अगर हम प्रॉपर केयर दें, समझाएं, तो ऐसे बच्चों को घर पर ही अच्छे से मैनेज किया जा सकता है। अस्पताल में उनका काम सिर्फ इतना ही है कि उनको दूध पिलाने की एडवाइस, उनकी देख रेख, उनके कपड़े बदलना, उनको सफाई रखना, बस यही मेनली सिखाया जाता है। इसके बाद ऐसे बच्चों की देख रेख घर पर ही की जा सकती है।
सर अभी अ, जैसा कि अ, कोरोना की तीसरी लहर जो है वो उसका शोर जो है मचा हुआ है, वो बीमारी जो है घातक बीमारी है। कोरोना के दौरान बच्चों की जो अ, सुरक्षित बच्चों को किस तरीके से रखा जाए?
बच्चों को सुरक्षित रखने का यही तरीका है। एक तो हमें मास्क का इस्तेमाल करना है, बच्चों को भी हमें सिखाना है। पाँच साल से ऊपर के बच्चों के लिए हम मास्क एडवाइस करते हैं, पाँच साल से कम उम्र के बच्चों को हम मास्क एडवाइस नहीं करते हैं। दूसरा रहा हैंड सैनिटेशन, सबसे ज़रूरी हैंड सैनिटेशन है। खाना खाने से पहले बच्चों को हाथ वॉश कराने हैं। उसके अलावा सैनिटाइज़र का यूज़ सिखाना है, साबुन से वॉश कराना है और बाहर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। बच्चों को भीड़ भीड़ वाले स्थानों पर लेकर नहीं जाना है।
जो ध्रुव अस्पताल है सर, वो किस तरीके से बच्चों की जो है वो देखभाल के लिए गाइड करता है, किस तरीके से जो छोटे बच्चों का इलाज जो है वो मुहैया करा रहा है?
हमारे पास नवजात कमज़ोर बच्चों से लेके 18 साल तक के बच्चों के इलाज के लिए संपूर्ण सुविधाएँ उपलब्ध हैं। हमारे पास सिक्स बेड की नर्सरी है, इसके अलावा हमारे पास ऑक्सीजन सप्लाई के लिए ऑक्सीजन लाइन लगी हुई है, मॉनिटर है। किसी भी तरह के गंभीर से गंभीर बीमारियों के इलाज की सुविधा के लिए हमारा जो स्टाफ है, नर्सिंग स्टाफ है, वो पूरी तरह से ट्रेंड है और ट्वेंटी फोर आवर मैं भी अवेलेबल हूँ, बाकी और दूसरे डॉक्टर्स भी चौबीस घंटे अस्पताल में अवेलेबल हैं।
तो सर जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें तकरीबन देखा जाता है कि कहीं को खून की कमी है, एनीमिया की जो है बीमारियां हो जाती हैं, वो किस कारणवश होती हैं?
मोस्टली जो बच्चों में खून की कमी आती है वो आती है पेट में जो बच्चों के कीड़े हो जाते हैं, वो ज़्यादातर बच्चों में यही वजह होती है। और भी छोटी छोटी वजह काफ़ी सारी होती हैं जिनको कोई ब्लीडिंग वगैरह होती है, बाकी मेनली वजह यही होती है कि बच्चों के खानों में पेट में कीड़े हो जाते हैं। उसकी मेन वजह वही है कि बच्चे बाहर से कुछ सामान उठा के खा लेते हैं, ज़मीन पे हाथ रख के खा लेते हैं बच्चे, या फिर फल होते हैं उनको वॉश करके नहीं खाते हैं। ये है।
तो इसके उपचार किस तरीके से हम कर सकते हैं?
उपचार के लिए अगर कीड़े हैं पेट में तो उसके लिए एल्बेंडाजोल है जो हमें हर छः महीने में बच्चे को एक खुराक उसकी देनी है और उसी से वो इन्फेक्शन ख़त्म हो जाता है और फिर धीरे धीरे खून बढ़ने लगता है। इसके अलावा उनको हम लोग आयरन रिच डाइट जो होती है, जिसमें आयरन की मात्रा भरपूर होती है, जैसे कि हमारे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हो गए, पालक हो गया, हरे पत्ते की सब्जियां हो गई, ये सब दे सकते हैं। ये खून बढ़ाने में काफ़ी मददगार साबित होती है।
सर, sarvoday TV के तमाम दर्शक इस वक्त आपको देख रहे हैं, क्या कुछ उनसे कहना चाहेंगे कि किस तरीके से ठंड से बचा जाए, किस तरीके से कोरोना से बचा जाए?
मैं सभी दर्शकों को यही सलाह देना चाहूँगा कि इस टाइम हमारे पास दो परेशानी जिनका हम सामना कर रहे हैं, एक तो ये ठंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, दूसरा कोरोना। इसका समाधान यही है कि आपको घरों में रहना है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, मास्क लगा के रखना है और हैंड सैनिटाइजेशन का इस्तेमाल रेगुलर करना है।
तो ये थे मेरे साथ ध्रुव अस्पताल से डॉक्टर संजय सिंगला, जिनसे हमने बच्चों की देख रेख की, सुरक्षित उन्हें कैसे रखा जाए, किस तरीके से उन्हें ख्याल उनका रखा जाए और जो ठंड का मौसम है किस तरीके से बच्चों को ठंड से बचाया जाए, इन ऐसी तमाम जानकारी हमने प्राप्त की। ऐसी ही और तमाम जानकारी, तमाम बीमारियों के लक्षण, उपचार और कारण के बारे में जानने के लिए आप देखते रहें sarvoday TV INDIA और मैं आपके साथ ज्योति खंडेलवाल।